अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ मुरादाबादी बिरयानी की रेसिपी, जो बहुत ही आसानी से बन जाती है और बहुत ही जल्दी बन के तैयार होती है और होती भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। चलिए हम अपना इसमें का सामान तैयार कर लेते हैं। यहाँ मैंने डेढ़ किलो चिकन ले लिया है, इसको अच्छे से धोकर इसका पानी अच्छे से निकाल के हमने रख लिया है। चलिए अब हम इसका मसाला इसमें डाल देते हैं। यहाँ मैंने दो चम्मच भर के ज़ीरा पाउडर ले लिया है। यहाँ मैंने तीन चम्मच धनिया पाउडर ले लिया है। मैंने एक चम्मच सौंफ पाउडर ले लिया है। एक चम्मच गरम मसाला पाउडर ले लिया है। चार चम्मच मैंने बिरयानी का मसाला ले लिया है। या मैंने नमक दो चम्मच ले लिया है। मैंने हरी मिर्च दस से पंद्रह हरी मिर्च लेकर मैंने इसको चिली कटर से काट लिया था, उसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। मैंने यहाँ ढाई सौ ग्राम दही ले लिया है, इसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ मैंने चार चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया है, इसको भी हम लोग इसमें डाल देंगे। यहाँ मैंने चार मीडियम साइज़ के टमाटर ले लिए हैं। और मैंने यहाँ धनिया बारीक काट लिया है, उसमें से आधा हम इसमें डाल देंगे, आधा हम गार्निशिंग के लिए रख देंगे। यहाँ मैंने पुदीना ले लिया है, पुदीना की पत्ती मैंने तोड़ लिया है, उसमें से भी आधा हम लोग इसमें डाल देंगे और आधा गार्निशिंग के लिए रख देंगे। यहाँ मैंने छः मीडियम साइज़ के प्याज लेकर उसको बारीक करके उसको गोल्डन ब्राउन कर लिया है, उसमें से भी हम लोग डाल देंगे और थोड़ा सा बचा के रख देंगे गार्निशिंग के लिए। यहाँ मैंने छः खड़ी हरी मिर्चें ले ली हैं, उसको भी इसमें डाल देंगे। यह मैंने प्याज जिसमें ब्राउन किया था वही तेल मैंने ले लिया है, उसमें से आधा कप तेल इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से मैरिनेट कर देंगे। इसको अच्छे से हम लोग मिला देंगे और इसको आधा घंटा से पैंतालीस मिनट के लिए इसको हम लोग मैरिनेट होने के लिए रख देंगे।
इसको ढक के हम लोग पैंतालीस मिनट के लिए रख देंगे। यहाँ मैंने बासमती चावल ले लिया है, उसको मैंने आधे घंटे पहले धो के रख लिया है। मैंने पतीले को फ्लेम पर रख दिया है। इसमें मैंने तेल ऐड कर दिया है। तेल गरम होने लगा है। अब हम इसमें ले लेंगे, दो मैंने तेज़पत्ता ले लिया है, दो बड़ी इलायची ले ली है, एक टुकड़ा दालचीनी का ले लिया है, एक टुकड़ा जायफल ले लिया है, चार पांच लौंग ले ली है, चार छोटी इलायची ले लिया है और थोड़ी सी जावित्री ले ली है मैंने। तेल हमारा गर्म होने लगा है। अब हम इसमें तेज़पत्ता डालेंगे। तेज़पत्ता मैंने डाल दिया। अब इसमें सारे सारे खड़े मसाले डाल देंगे। हमारे मसाले चटक गए हैं। अब हम इसमें अपना मैरिनेट किया हुआ चिकन डाल देंगे। सारा चिकन हम लोग आराम आराम से डालेंगे। और चिकन को अच्छे से इसमें हम लोग को पानी ऐड नहीं करना है। इसको अच्छे से हम लोग उसी पानी में बनाएंगे। इसमें दही और चिकन अपना पानी इसमें छोड़ देते हैं, उसी में चिकन हमारा गल जाएगा। इसको अच्छे से हम लोग भूनते हुए बना लेंगे। देखिए हमारा चिकन भुना गया है। अब हम इसमें चावल डाल देंगे। हम लोग इसमें अपना पूरा चावल डाल देंगे। मैंने डेढ़ किलो चावल ले लिया था, डेढ़ किलो गोश्त था तो डेढ़ किलो मैंने चावल ले लिया था। यहाँ मैंने पानी ऐड कर दिया है। पानी इसमें मैंने एक गिलास चावल लिया है तो डेढ़ गिलास पानी ले लिया है। दो गिलास पानी आप कभी मत लीजिएगा, नहीं तो चावल गीला हो जाएगा। चावल को मैंने इसमें अच्छे से मिला दिया है। अब पानी को मैंने गर्म करके ले लिया था। और जो आपको पहले चाव, चावल डालना है तो पानी गर्म करके लिया कीजिए। देखिए हमारा एक उबाल आ गया है। अब हम इसका नमक टेस्ट कर लेते हैं। नमक इसमें कम था, मैंने एक चम्मच इसमें नमक ऐड कर दिया है।
अब हम लोग इसको ढक के पका लेंगे दस मिनट के लिए। मैंने इसको फुल फ्लेम पर बनाया देखिए दस मिनट हो गया है। अब मैंने यहाँ बिरयानी मसाला थोड़ा सा इसमें ऐड कर दिया है। ये मैंने केसर वाला दूध रख दिया था, उसको भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। मैंने फूड कलर भी थोड़ा सा इसमें केवड़ा के पानी में डालकर इसमें ऐड कर दिया है। पुदीना भी ऐड कर दिया है और धनिया की पत्ती भी हम इसमें ऐड कर देंगे। हमने प्याज जो तल के रखा था, उसको भी इसमें ऐड कर देंगे। अब इसको दस मिनट के लिए हम लोग दम पे रख देंगे। दस मिनट हमारा हो गया है। देखिए हमारी बिरयानी कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है। मैंने इसको लो फ्लेम पर दस मिनट के लिए रखा था। ये कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। चलिए मैं इसको निकाल के आप लोगों को दिखाती हूँ। देखिए कितना अच्छा हमारा बिरयानी बन के तैयार हुआ है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को दबाना ना भूलें। एक बार मेरे तरीके से बिरयानी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि कैसा बना है। इस बिरयानी को बनाना बहुत ही आसान है। एक बार ज़रूर ट्राई करें। अल्लाह हाफिज़।